आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेगा कि जैसे क्या होता है कि, कि सब लोगों को ये दिमाग में डाउट रहता है कि सर एनालिसिस तो ठीक है, इसको हम मतलब लाइव मार्केट में ट्रेड कैसे कर सकते हैं। तो मैं वही चीज़ समझाने की कोशिश करूंगा कि जो भी एनालिस्ट लोग एनालिसिस देते हैं, देखिए पहले क्या होता था, सब लोग इजीली ये कॉल खरीद लो ये पुट खरीद लो देते थे। मैं तो शुरू से कभी मैंने वो चीज़ नहीं की और मैं आगे भी मेरा ऐसा कोई करने का प्लान नहीं है। बट आजकल आप देख रहे होंगे जितने भी पॉपुलर एनालिस्ट हैं सब बंद कर चुके हैं ये, क्योंकि सबको पता है कि भाई ये अलाउड नहीं है और ये बहुत सारे लिमिटेशंस है सेबी के, तो सब लोगों ने वो सी देना पी देना ये सब बंद करके रख दिया है, हटा दिया वो सब। सब लोग अपनी एनालिसिस शेयर करते हैं। अब उन एनालिसिस को ट्रेड कैसे किया जा सकता है, क्योंकि एट द एंड एनालिसिस लेके आप करोगे क्या जब उसको आप यूज ही नहीं कर पाओ तो। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी एनालिसिस को सिंप्लीफाइड तरीके से समझा पाऊँ कि उसको किसी को अगर ट्रेड करना है तो वो किस तरीके से कर सकता है, for both option buyers and option sellers, उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। सो that क्या हो कि लाइव मार्केट में आपका डिसीजन थोड़ा सा ईजी हो जाए। प्लस हर दिन अलग सिचुएशन होता है, तो थर्सडे को जो एनालिसिस को ट्रेड करने का तरीका होगा वो, अ, फ्राइडे को सेम नहीं होगा, तो वो उस तरीके से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। Plus option buyers option seller दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से समझाने की कोशिश करूंगा। एंड इस वीडियो को मैं अपने टॉप पे डाल के रख दूंगा उसमें कि कोई भी भाई जब भी आए पहले ये वीडियो देखे ताकि उसको समझ में आए कि एनालिसिस, अ, को ट्रेड कैसे करेंगे तो उसको कुछ फ़ायदा हो, नहीं तो क्या है लोग सोचते ही रहते हैं करना क्या है, राइट। तो आते हैं डिस्कशन पे। देखिए मान लीजिए मैं एग्जांपल देता हूँ, फ्राइडे वाले ही एग्जांपल देता हूँ। Nifty sustains above 17,930, move towards 18,000 is possible. If it breaks above it, keep trailing stop loss of 18,000. इसका मतलब क्या है कि अगर 17,930 के ऊपर मार्केट टिकने लगा तो 18,000 तक तो जाना इजी है, और एक अगर 18,000 को भी तोड़ दिया तो फिर क्या है, आप 18,000 के स्टॉप लॉस के संग अपना ट्रेल करते जाइए कि देखिए कितने पॉइंट्स मिलते हैं। तो जैसे अभी 18,065 पे मार्केट है तो 65 पॉइंट का तो कोई नहीं लेगा एसएल ना, 30-35 पॉइंट का एसएल मतलब 18,000 30-35 के आसपास स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाए, जितना ऊपर जाते जाए 30-35 पॉइंट जब रिवर्स करेगा मार्केट तो अपना एसएल लेके बुकआउट कर लेंगे। वो वाला ये हो गया इस मैसेज का मतलब। अब इसको चार्ट्स पे कैसे देखें, आइए आप Nifty में अब आप नोटिस करो मार्केट, अब मैं सस्टेन का भी कोशिश करूंगा समझाने का तरीका, हाँ सस्टेन का भी तरीका समझाने की कोशिश करूंगा। अब आप नोटिस करो मार्केट 17,030 के पास क्या कैंडल बना रहा है, रेड कैंडल बना रहा है, यानी कि इसके ऊपर टिका तो नहीं, क्योंकि अगर टिक, ऊपर टिकना है तो ग्रीन कैंडल बनाना पड़ेगा और नीचे टिकना है तो रेड कैंडल बनाना पड़ेगा, राइट। अब आप देखो नोटिस करो तो ये इसके ऊपर नहीं बना रहा है, ये रेड कैंडल ही बन रही है, नीचे आया मार्केट, फिर थोड़ा साइडवेज आया, फिर नीचे गया। अब देखिए आप, अब आप देखिए 17,930 के ऊपर लगातार दो ग्रीन कैंडल थी, फिर उसके बाद एक और ग्रीन कैंडल, ग्रीन कैंडल, अब ग्रीन कैंडल चालू हो गए।
इसका मतलब क्या है कि मार्केट इसके ऊपर अब टिकने लगा, ठीक है। तो अब टिकने लगा तो दो तरीके से ट्रेड हो सकता है, ऑप्शन बायर्स ऑप्शन सेलर्स के लिए अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू है। ऑप्शन बायर्स के लिए पहले बता दूं तो ऑप्शन बायर्स के लिए इस तरह के सिचुएशन में आइडियल क्या होगा, अगर थर्सडे का दिन है तो करंट एक्सपायरी भूल जाइए, नेक्स्ट एक्सपायरी देखिए। क्यों? क्योंकि करंट एक्सपायरी में ये तीस पॉइंट मूव भी कर गया ना तो प्रीमियम तीस पॉइंट नहीं बढ़ने वाला, बट नेक्स्ट एक्सपायरी में अगर आप करोगे तो तीस पॉइंट ये मूव करेगा तो पंद्रह सोलह पॉइंट आपका मूव हो सकता है ऑप्शन प्रीमियम, तो वहां पे बेनिफिट है। अच्छा, अब ऑप्शन बायर्स का दो ऑप्शन होता है, या तो वो नीचे वाली स्ट्राइक प्राइस का, मतलब जो इसके नीचे है सत्रह नौ सौ की कॉल, उसमें एंटर कर सकता है एंड फिर उसके बाद अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाए पंद्रह बीस पॉइंट का, क्योंकि तीस पॉइंट ये मूव करना मतलब पंद्रह सोलह पॉइंट ऑप्शन प्रीमियम में मूव हो जाएगा, तो आप वो कर सकते हो। या फिर आप सेवेंटी नाइन फिफ्टी का भी ले सकते हो एंड सेवेंटी नाइन फिफ्टी का धीरे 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 वो बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, तो वो हो गया option buyers point of view से। बट काफ़ी लोग क्या करते हैं, अठारह हज़ार का कॉल देखते हैं, अठारह हज़ार एक सौ का कॉल देखते हैं, तो उसमें प्रॉब्लम कहाँ पे आती है कि मार्केट अगर ऊपर गया भी ना तो पचास पॉइंट मार्केट ऊपर जाएगा और ऑप्शन प्रीमियम बढ़ेगा पाँच पॉइंट, तो कोई फायदा नहीं होता है। तो at least at the money या at the money minus one, मतलब एट द मनी अगर सेवेंटी नाइन फिफ्टी है तो at the money minus one मतलब सेवेंटी नाइन हंड्रेड। इससे क्या होगा, आपको डेल्टा का बेनिफिट भी मिलेगा प्लस आपका प्रीमियम भी थोड़ा सा अच्छा बढ़ेगा। ये हो गया। तो ये option buyer point of view से अगर आप ऊपर का ट्रेड देख रहे हो तो ठीक है। अब आते हैं हम कि ऑप्शन सेलर क्या कर सकते हैं। तो ऑप्शन सेलर्स के पास दो तरीके होते हैं और ऑप्शन सेलर्स के ट्रेड ज़्यादा सेफ होंगे इस तरह के सिचुएशन में। यूजुअली मान लो सेवेंटी नाइन थर्टी हमने डिस्कस किया कि इसके ऊपर निकलता है, मार्केट पिकता है, तो क्या ऑप्शन सेलर्स अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं, आ, मतलब आप अपना मार्केट में स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइए। तो अब देखिए सेवेंटी नाइन हंड्रेड, अब सेवेंटी नाइन हंड्रेड का पुट कोई बेच देता है, अगर ऑप्शन सेलर रहेगा तो वो यूजुअली यही करेगा, सेवेंटी नाइन थर्टी के ऊपर निकला मतलब अब ऊपर निकल सकता है, तो वो क्या करेगा, इसका पुट ऑप्शन बेच देगा। अब इसका जैसे जैसे ये ऊपर जाते जाएगा पुट ऑप्शन के प्रीमियम कम होते जाएंगे। जो एग्रेसिव सेलर्स होंगे वो सेवेंटी नाइन फिफ्टी का पुट ऑप्शन बेच देंगे, ठीक है। और जो बहुत ओवर एग्रेसिव होंगे वो एटीन थाउजेंड का बेचेंगे, बट उतना अपने एग्रेसिव वाली बात नहीं करेंगे। तो सेवेंटी नाइन का पुट ऑप्शन बेचने से उसको फायदा क्या है कि मान लीजिए मार्केट ऊपर भी गया और अगर रिवर्स कर रहा है और सेवेंटी नाइन हंड्रेड के पास भी आ गया तो भी उसका प्रीमियम बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा होगा, क्योंकि प्रीमियम जब मार्केट ऊपर जा रहा था तो टूट गया था, तो वहां पे उसको एडवांटेज है कि पच्चीस तीस पॉइंट मार्केट रिवर्स भी करता है ना तो वो रिस्क में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि एक बार पच्चीस तीस पॉइंट ऊपर निकलने के कारण प्रीमियम बहुत टूट जाते हैं एंड वो जो प्रीमियम टूट जाते हैं तो फिर उसके बाद क्या है, पच्चीस तीस पॉइंट मार्केट टर्न भी कर गया तो वो टूटा हुआ प्रीमियम वापस नहीं आता है। ये हो गया। तो उसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे ऊपर जाते जा रहा है तो अब आपको अच्छा खासा मूव मिल रहा है, ठीक है। ये हो गया आपका option sellers point of view से। अब आप बोलोगे सर तो ये प्रीमियम तो बहुत नेग्लिजिबल हो जाएगा सत्रह नौ सौ का, तो फिर करेंगे क्या? तो ये जो नेक्स्ट लेवल था कि एटीन थाउजेंड के ऊपर भी निकल गया, तब आप क्या स्ट्राइक प्राइस शिफ्ट कर सकते हो, तो आप शिफ्ट करके और ऊपर आ जाओगे।
ऑप्शन बायर क्या कर रहा है? ऑप्शन बायर तो अपना वही ट्रेड को कंटिन्यू कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसका और इन द मनी आते जा रहा है। बट ऑप्शन सेलर क्या कर रहा है? इस स्ट्राइक प्राइस से ऊपर वाले में शिफ्ट हो गया। अब 18,000 के ऊपर ब्रेकआउट दे दिया तो 18,000 में शिफ्ट हो गया। सो दैट जहां जहां कम होते जाए वहां वो प्रीमियम अपना मैनेज करते जाए। ये हो गया हमारा बाई साइड के एग्जाम्पल से। अब आते हैं एक बार सेल साइड के एग्जाम्पल से। तो हमने ये डाला था कि mark short trade with small stop loss is possible below forty two nine eighty, ठीक है। अब आते हैं Nifty बैंक में। ये तो लॉन्ग साइड का एग्जाम्पल हमने देख लिया। अब हम आते हैं शॉर्ट साइड के एग्जाम्पल। अब नोटिस करके आप देखिए फर्स्ट फाइव मिनट के कैंडल में, ठीक है, seventeen nine forty two nine eighty का लेवल हमने डिस्कस किया था, इसके नीचे रेड कैंडल बन चुकी है। मार्केट रिट्रेस करने के ऊपर आया, फिर फोर्टी थ्री थाउजेंड के बाद फिर से नीचे आ रहा है, मतलब ऊपर गया, टेस्ट किया, फिर नीचे आ रहा है। तो अब फोर्टी टू नाइन एट्टी के नीचे रेड कैंडल्स ही बन रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये ऊपर भी जाने की कोशिश किया तो फिर नीचे ही आने लगा, राइट। मतलब सस्टेन मार्केट करने की कोशिश कर रहा है। आप नीचे की तरफ आते गए, आते गए, आते गए, आते गए, आते गए, उसके बाद देखिए आप और नीचे आते गए, स्टॉप लॉस भी हमने ट्रेल करा, कराया, फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी हमने क्या डाला, फोर्टी टू नाइन हंड्रेड का, राइट। तो अब आप नोटिस करके देखो कि फोर्टी टू रिवर्स भी कर रहा है ये। फोर्टी टू नाइन हंड्रेड हमने कब डाला? फोर्टी टू नाइन हंड्रेड हमने डाला दस बज के तेरह मिनट पे, ठीक है, क्योंकि अभी तो फोर्टी टू नाइन एट्टी ही चल रहा है, ठीक है। अब दस बज के तेरह मिनट के बाद आप देखो इस तरफ मार्केट इधर उधर इधर उधर कर रहा है, नाइन एट्टी के एट एट्टी के पास है, तो एट एट्टी के पास है, पंद्रह बीस पॉइंट और हम बस ट्रेल कर रहे हैं, ज़्यादा नहीं ट्रेल करेंगे, राइट। तो इधर आया घूमते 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 ये ऊपर आया, यहाँ पे हिट कर गया, आप एग्जिट कर लो। बट इसको ऑप्शन बायर या ऑप्शन सेलर कैसे ट्रेड कर सकते हैं? तो देखिए अगर कोई ऑप्शन बायर है तो फोर्टी टू नाइन एट्टी ये लेवल जो मान लीजिए मार्केट के नीचे की तरफ तोड़ रहा है, ठीक है, तो कुछ लोग क्या करेंगे फोर्टी टू नाइन हंड्रेड का पुट खरीदेंगे। अगर ये फ्राइडे आप खरीदते हो तो फिर भी फिर, फिर भी ठीक है, बट थर्सडे करते हो तो ऐसा हो सकता है मार्केट यहाँ पचास पॉइंट नीचे आए बट आपका ऑप्शन प्रीमियम पाँच पॉइंट ही बढ़े, तो फायदा नहीं है। आपका आइडियल सिचुएशन क्या होगा? आइडियल सिचुएशन ये होगा कि आप नेक्स्ट एक्सपायरी, एक्सपायरी के दिन कर रहे हो या थर्सडे को कर रहे हो, तो आप नेक्स्ट एक्सपायरी करो, उसके पहले वाला मत करो, ठीक है। और उसके बाद नीचे की तरफ अगर मार्केट आ रहा है तो आप धीरे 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 वो ट्रेल करते जाओ करते जाओ, ये हो गया। अब उसके बाद मान लीजिए फोर्टी थ्री थाउजेंड का मान लीजिए जब इसके नीचे है तो इसके आप पुट में अगर आप एंटर करते हो तो धीरे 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 आप नीचे आते गए, नीचे आते गए, राइट। तो अब आपको क्या समझ में आ रहा है कि हाँ ठीक है, यहाँ तक अच्छा प्रीमियम बढ़ गया। तो एक पॉइंट के बाद जब भी रिवर्स कर रहा है मार्केट तो ऑप्शन प्रीमियम में पच्चीस से तीस पॉइंट का ज़्यादा स्टॉप लॉस लेने का जरूरत नहीं है। इंडेक्स में पचास साठ पॉइंट है, बट ऑप्शन प्रीमियम पे वो पच्चीस तीस पॉइंट से ज़्यादा का स्टॉप लॉस लेने की जरूरत नहीं है। तो वो रिवर्स कर रहा है, मान लो आपका प्रीमियम अचानक से बढ़ा पचास पॉइंट, रिवर्स करके पच्चीस पॉइंट ही प्रॉफिट बचा, जो बचा है उतना बुक कर लो, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन बायर्स के प्रीमियम जल्दी टूटते हैं। Option sellers point of view से अगर देखें तो ऑप्शन सेलर्स को क्या करना है, तो इसके नीचे आया तो फोर्टी थ्री थाउजेंड का कॉल ऑप्शन आप बेच सकते हो। ठीक है, अब मान लीजिए मार्केट रिवर्स भी करके ऊपर आता है ना, जब तक फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर कन्विंसिंगली नहीं निकलेगा, प्रीमियम आपका बहुत तेज नहीं टूटेगा, तो आप टू एंड एक्सटेंड फिर भी प्रॉफिट में रहोगे, प्रॉफिट में रहोगे। अब मान लो फोर्टी टू नाइन हंड्रेड के नीचे ही चला गया, तो एक सौ पॉइंट का जो नीचे एक स्ट्राइक प्राइस जो नीचे है वहां पे तो जबरदस्ती शिफ्ट करके मतलब नहीं है, एटलीस्ट दो स्ट्राइक प्राइस दूर हो जाए तब शिफ्ट करो तो फायदा होता है एटलीस्ट BankNifty में। तो फोर्टी टू एट हंड्रेड के नीचे अगर वो टूटता तब आप फोर्टी टू नाइन हंड्रेड भले शिफ्ट हो जाते हैं, बट जब तक फोर्टी टू एट हंड्रेड डिफेंड किया हुआ है तो फोर्टी थ्री थाउजेंड ही सेफ है। तो उससे कोई कॉल ऑप्शन बेचा हुआ है तो मार्केट धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। अब आप भी अपने कॉस्ट पे स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्यों? क्योंकि मान लो मार्केट उस लेवल के ऊपर निकालता है तो आप अपने कॉस्ट पे एग्जिट कर सकते हो, वो हो गया स्टॉप लॉस। और बुक कब करना है, जब आपको लगे कि भाई यहाँ पे सौ पॉइंट मूवमेंट हो गया, मेरा प्रीमियम रफली तीस पैंतीस परसेंट टूट चुका है, तो मेरे को बुक आउट कर लेना है। ठीक है, क्यों? क्योंकि सौ पॉइंट मूवमेंट नीचे आया है तो आपका पचास साठ पॉइंट प्रीमियम टूट गया होगा, पचास साठ पॉइंट प्रीमियम टूटा है तो उसको बुक करना है, राइट। या फिर कहीं स्पेसिफिकली मेंशन आ जाए, जैसे मैंने मेंशन कभी कभी मैं कर देता हूँ कि यहाँ पे मैं बुक कर रहा हूँ, तो आप वहाँ पे बुक आउट कर सकते हो। तो इस तरह से मेरी एनालिसिस को आप ट्रेड कर सकते हो कि मैं जब भी कोई चीज़ लिखता हूँ तो उसको किस हिसाब से आप कर सकते हो। मैंने कोशिश की option buyers option sellers point of view दोनों से समझाने का, सो that थोड़ा सा आपको ईजी हो जाए और होपफुली इससे हेल्प मिलेगा, क्योंकि काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहता था। और सस्टेन का ना एक्चुअल मतलब समझना है ना तो कैंडल के कलर्स के हिसाब से समझो। कैंडल कलर के हिसाब से बहुत फायदा होता है। रेड कैंडल बन रहा है कि ग्रीन कैंडल बन रहा है उससे बहुत मैटर करता है। जब तक कैंडल आपके फेवर के कलर का नहीं, मतलब अगर ऊपर निकलना है मार्केट को तो वो ग्रीन कैंडल्स बनाएगा, नीचे निकलना है तो वो रेड कैंडल्स बनाएगा, तब डिसाइड करना है कि हाँ सस्टेन कर गया है कि नहीं कर गया है। तो ये देखना है। अगर नीचे जाना था तो देखिए by back to back red candles बनाया है इसने, ऊपर भी आया एक ग्रीन बनाया फिर तीन रेड बनता है, तो उसको नीचे जाना था तो इसलिए ये रेड बना रहा था। जब इसको ऊपर जाना था तो देखिए मल्टीपल ग्रीन बनेंगे, एक दो रेड बनेगा, ज्यादा ग्रीन कैंडल्स बनेंगे, एक दो रेड कैंडल्स बनेंगे, इसका मतलब क्या है, उसको ऊपर जाना था। ठीक है, तो वो मार्केट आपको बताएगा, आपको उस हिसाब से जजमेंट लेना रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।